नमस्कार दोस्तों, आप सभी मित्रों का हमारे YouTube channel Ambe Durga Jyotish में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको यह बताएँगे कि बिल्ली का रास्ता काटना आपके लिए किन बातों का संकेत करता है। दोस्तों, वीडियो को पूरा ज़रूर देखते रहें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, राह चलते समय यदि बिल्ली रास्ता काट ले तो कई लोग रास्ता बदल लेते हैं या वहीं रुककर उस रास्ते से किसी और के निकलने का इंतज़ार करते हैं। उनके मन में यह डर रहता है कि बिल्ली के रास्ता काटने से उनका काम बिगड़ सकता है। साथ ही बिल्लियों से जुड़े कई अंधविश्वास भी हैं जिन पर लोग आज भी विश्वास करते हैं। बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ क्यों माना जाता है, आइए इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, कई लोग की यह धारणा है कि राह चलते समय यदि बिल्ली रास्ता काट ले तो उस काम में रुकावट आ जाती है या कोई दुर्घटना हो सकती है। यह भी मान्यता है कि बिल्ली की ज्ञानेंद्रियाँ बहुत तेज होती हैं, कुछ भी अशुभ होने से पहले उसे इसका आभास हो जाता है। इसलिए माना जाता है कि बिल्ली यदि रास्ता काटे तो अशुभ होता है। लेकिन दोस्तों, सच्चाई क्या है यह हम आपको जल्द ही बताने वाले हैं। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि कुत्ते की तरह बिल्ली की भी छठी इंद्रियाँ काफ़ी विकसित होती हैं, जिसके कारण वो भविष्य में होने वाली घटनाओं के हमें पहले ही संकेत दे देती है। यदि आप सोए हुए हैं और बिल्ली आकर सिर चाटने लगे तो आप सरकारी मामले में फंस सकते हैं। दोस्तों, बिल्ली यदि आपके पैर चाटे तो इससे निकट भविष्य में बीमार होने का संकेत माना जाता है। बिल्ली यदि आपके ऊपर से कूद कर चली जाए तो आपको तकलीफ सहनी पड़ सकती है, यानी कि आपको जल्द ही घर परिवार से जुड़ी किसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में बिल्ली को राहु की सवारी कहा गया है, इसलिए जिनकी कुंडली में राहु शुभ नहीं है उन्हें राहु के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए बिल्ली को जरूर पालना चाहिए। दोस्तों, बिल्ली की जेर को लाल कपड़े में लपेटकर बाजू पर बांधने से काल सर्प दोष से बचा जा सकता है। दोस्तों, नज़र दोष, प्रेत बाधा आदि में बिल्ली की जेर बांधने से बहुत लाभ होता है। बिल्ली अगर घर में आकर रोने लगे तो कोई अनहोनी घटना हो सकती है। दोस्तों, बिल्लियों का आपस में लड़ना धन हानि तथा किसी लड़ाई झगड़े के होने का संकेत होता है। दोस्तों, बिल्ली यदि घर में किसी बच्चे को जन्म देती है तो इसे भी शुभ माना जाता है। दोस्तों, इसका मतलब यह होता है कि जल्दी ही आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। दोस्तों, यदि आप किसी शुभ कार्य से कहीं जा रहे हैं और बिल्ली मुंह में मांस का टुकड़ा लिए हुए दिखाई दे तो काम में सफलता मिलने का संकेत देता है। तो दोस्तों, आप अपने प्रश्न का उत्तर जान ही गए होंगे कि दोस्तों बिल्ली का रास्ता काटना शुभ होता है या फिर अशुभ। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि बिल्ली का रास्ता काटना एक अशुभ संकेत होता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।